हेलो बच्चों, नमस्कार। Gyansindhu coaching classes पर मैं अरुणेश कुमार आपका स्वागत करता हूं। पंचम पाठ अर्थात पांचवा पाठ है और नाम है जननी तुल्य वत्सला, यानी माता समान प्रेम रखने रखती है, समान प्रेम रखने वाली माता। जननी माने माता, तुल्य माने समान और वत्सला माने प्रेम, समान प्रेम रखने वाली माता। सबसे पहले देख लेते हैं कि प्रस्तुतो अयम पाठः, प्रस्तुतो अयम पाठः, यह पाठ, प्रस्तुत यह पाठ महर्षि वेद व्यास द्वारा रचित ऐतिहासिक ग्रंथस्य महाभारत के अंतर्गत, ऐतिहासिक ग्रंथ महाभारत के अंतर्गत वन पर्व से लिया गया है। इतः गृहीता मतलब लिया गया है, गृहीत है, ग्रहण किया गया है। इयं कथा सर्वेषु प्राणिषु समदृष्टि भावनां प्रबोधयति, यह कथा सभी प्राणियों में समदृष्टि की भावना का बोध कराती है। अस्याः अभीप्सितः अर्थो अस्ति यद, इसका अभीप्सित अर्थ है कि समाजे, समाज में विद्यमानान दुर्बलान प्राणिनः प्रत्यपि मातुः वात्सल्यम प्रकर्षणीय भवति। तो इस पाठ का पूरा का पूरा इस पाठ की सीख जो है वो ये है कि समाज में विद्यमान दुर्बल प्राणियों के प्रति माता का वात्सल्य भी प्रकर्ष रूप से ही होता है, अत्यधिक होता है। इसमें बच्चों मैंने मीनिंग बाय मीनिंग नहीं बताई क्योंकि वो तो अबाउट टू लेसन है। अब मैं आपको एक एक मीनिंग का विच्छेद करके बताऊंगा, ठीक है, और सबको सारा मीनिंग आपको ए टू जेड मिलेगा, ये नहीं आपको किसी कोई ऐसा मीनिंग हो जो मैं बताऊं ना। चलिए तो स्टार्ट करते हैं लेसन। तो कश्चिद कृषकः बलिवर्दाभ्याम क्षेत्रकर्षणं कुर्वन् आसीत्। कश्चित का अर्थ होता है कोई, कृषकः यानी किसान, बलिवर्दाभ्याम माने होता है बैलों के द्वारा, और बलिवर्दाभ्याम द्विवचन है इसलिए इसमें दो बैलों की बात की जा रही है, यानी बैलों के द्वारा क्षेत्र कर्षणम, क्षेत्र मीन्स होता है खेत और कर्षणम माने होता है जोतना। कुर्वन् आसीत, खेत की जुताई कर रहा था। कोई किसान बैलों के द्वारा खेत की जुताई कर रहा था। तयोः बलिवर्दयोः, उन दोनों बलिवर्दयोः बैलों में से, देखिए तयोः का मतलब उन दोनों, बलिवर्दयोः बैलों में से, एकः एक शरीरेण शरीर से, शरीरेण मतलब शरीर से, दुर्बलः दुर्बल था, जवेन माने तेज, गंतुम माने चलने में, असक्तः माने असमर्थ, आसीत माने था, और वो चलने में, तेज चलने में असमर्थ था। यानी उन दोनों बैलों में से एक शरीर से दुर्बल, तेज गति से चलने में असमर्थ था। अतः कृषकः इसलिए किसान, तम दुर्बलम वृषभम तोदनेन नुद्यमानः अवर्तत। अतः माने इसलिए, कृषकः किसान ने, इसलिए किसान ने तम दुर्बलम उस दुर्बल वृषभम बैल को तोदनेन नुद्यमानः कष्ट देते हुए हाँकने लगा। तोदमेन तोदनेन नुद्यमानः अवर्तत, कष्ट देते हुए दुबले पतले बैल को हाँकने लगा। तो जब दुबले पतले बैल को हाँकने लगा, नुद्यमान माने होता है धकेलना, ठीक है, धकेलना या हाँकना, नुद्यमेन माने, और तोदन माने होता है कष्ट देना। कष्ट देना मतलब बड़े कष्ट कष्ट दे करके उसको हाँकने लगा। तो जब हाँकने लगा तब क्या हुआ? आता कृषकः तम दुर्बलम वृषभम तोदनेन ढकेलता हुआ हाँकने लगा, नुद्यमाना प्रताड़ित करता हुआ हाँकने लगा। तोदनेन मतलब कष्ट पहुंचाता हुआ, नुद्यमाना हाँकने लगा, ठीक है। सह ऋषभः हल मूढ़वा गंतुम अशक्ता क्षेत्रे पपात। सह माने वह, ऋषभा माने बैल, हड़ हल मूढ़वा वो बैल, <clears throat> हल मूढ़वा मतलब हल को उठाकर, हलम उढ़वा, ठीक है, हलम उढ़वा नहीं है, हलम उढ़वा, देखिए हलम धन उढ़वा, हलम उढ़वा यानी हल उठा करके गंतुम चलने में अशक्तः असमर्थ क्षेत्रे खेतों में, क्षेत्रे अर्थात खेत में ही, पपात माने गिर पड़ा। तो वो बैल जो हल रख करके हल उठाने में असमर्थ था, खेत में गिर पड़ा। क्रुद्धा कृषिवलः तम उत्थापयितुम बहुवारम यत्नम अकरोत्। क्रुद्ध माने गुस्साया हुआ, क्रोधित कृषिवलः, कृषिवलः अर्थात किसान, क्रोधित किसान तम उत्थापयितुम उसको उठाने के लिए, तम माने उसको, उत्थापयितुम माने उठाने के लिए, बहुवारम बहुत बार, यत्नम अकरोत प्रयत्न किया, तथापि फिर भी वृषभः न उत्थितः, फिर भी वृषभः न उत्थितः बैल नहीं उठा, फिर भी बैल नहीं उठा। तो जब बैल नहीं उठा तो आगे क्या हुआ देखते हैं। तो भूमौ पतिते स्वपुत्रम दृष्ट्वा, भूमौ अर्थात पृथ्वी पर, पतिते यानी गिरा हुआ, स्वपुत्रम माने अपने पुत्र को, दृष्ट्वा माने देख करके, सर्वधेनूनाम मातुः सभी धेनुओं की माता, सर्व माने सभी, धेनु नाम माने, देखिए माने मैं इसलिए कहता हूं, माने का अर्थ होता है मीन्स, ठीक है, तो मेरी मातृभाषा में माने माने कहा जाता है, इसलिए मैं माने कहता हूं, मीन्स नहीं कह पाता हूं, बहुत कठिन लगता है, इसलिए मैं भूमौ माने, पतिते माने, माने बोलता हूं, माने का अर्थ मीन्स समझिए, ठीक है।
तो भूमौ पतिते, भूम में, भूमौ अर्थात पृथ्वी पर, पतिते यानी गिरा हुआ, स्वपुत्रम अपने पुत्र को, दृष्टवा यानी देखकर, सर्वधेनुनाम समस्त धेनुओं की, समस्त धेनु नाम माने गायों की, मातुः यानी माता, सुरभेह सुरभि ने, नेत्राभ्याम अश्रूणि आविरा आसन, नेत्राभ्याम नेत्रों में, अश्रूणि आविरासन यानी आंसू, उसकी जो जो गायों की माता थी सुरभि, नेत्राभ्याम उसके दोनों नेत्रों में, अश्रु यानी आंसू, आविरासन आने लगे, उसके दोनों आंखों से आंसू आने लगे। तो जब दोनों आंखों से आंसू आने लगे तब आगे क्या हुआ देखिए, तो सुरभेह इमाम अवस्थाम दृष्टवा, सुरभे अर्थात गाय की, इमाम यानी यह, अवस्थाम अवस्था को, इस अवस्था को दृष्टवा देखकर, सुराधिपः अर्थात देवराज, सुर अधिपः देवताओं के राजा देवराज इंद्र, सुराधिपः का अर्थ होता है इंद्र, तो देवराज इंद्र ताम माने उससे, अपृच्छत माने पूछने लगे। तो देवराज इंद्र ने उससे पूछा, अयि शुभे, अरे सुरभि, हे सुरभि, अयि शुभे, अरे शुभ लक्षणों वाली, शुभे मतलब शुभ लक्षणों वाली, किम एवं रोदिसी, किम माने क्यों, एवं माने इस प्रकार, रोदिश माने रोती हो, उच्चताम बोलो, उच्चताम का अर्थ होता है बोलो, तुम इस प्रकार क्यों रोती हो बोलो, इति सा चा, और वह बोली, सा माने वह, चा माने और, और वह उसने क्या कहा, विनिपातो नवः कश्चिद दृश्यते त्रिदशाधिप अहं तु पुत्रं शोचामि तेन रोदिमि कौशिक। तो उसने क्या कहा, कौशिक, हे कौशिक, हे कौशिक, त्रिदशाधिपः तीनों दशाओं के राजा इंद्र, हे कौशिक, देखिए लास्ट वाले दोनों शब्द पढ़िए, हे कौशिक तीनों दशाओं के राजा इंद्र, तीनों त्रिदशाधिपः, त्रिदशा तीनों स्थितियों यानी कि भूत भविष्य और वर्तमान तीनों स्थितियों के राजा स्वामी हे इंद्र, हे इंद्र, अहम तु पुत्रम शोचामि, मैं, अहम माने मैं, तू माने तो, पुत्रम माने पुत्र के लिए, शोचामि शोक कर रही हूं, मैं तो पुत्र के लिए शोक कर रही हूं, तेन इसलिए रोदिमि रो रही हूं, कि विनिपातो नवः कश्चिद दृश्यते, कि उसका कोई सहायक नहीं दिख रहा है। विनिपातो यानी गिरे हुए का, नवह वह माने उसका, कश्चित दृश्यते कोई दिखाई नहीं देता। गिरा हुआ उसको देखकर कोई दिखाई नहीं दे रहा है। तो हे कौशिक, तीनों दशाओं के राजा इंद्र, उसका कोई सहायक नहीं दिखाई देता। मैं तो पुत्र की चिंता करती हूं, इसलिए रो रही हूं। विनिपातो न वह, विनिपातो अर्थात गिरा हुआ, ना माने नहीं, वह माने उसका, ना माने नहीं, वह माने उसका, कश्चित माने कोई, दृश्यते माने दिखाई देता है, उस गिरे हुए का कोई साथी नहीं दिखाई देता है। त्रिदशाधिपः, तीनों दशाओं के स्वामी, इसीलिए मैं रो रही हूं, क्योंकि मेरा जो पुत्र है, मेरा पुत्र है वो परेशान है, यानी उसको वो किसान पीट रहा है, इसलिए मैं रो रही हूं। आगे देखिए क्या हुआ। भो वासो, वासो का अर्थ भी होता है इंद्र। तो हे इंद्र, हे इंद्र, पुत्रस्य दैन्यम दृष्ट्वा, पुत्र की दैन्यम अर्थात दीनता को दृष्ट्वा देखकर अहम रोदिमि, मैं रो रही हूं। सह दीन, वह दीन है, इति जानन, जानन अपि, ऐसा जानते हुए भी, कृषकः किसान, तम उसको बहुधा बहुबार बहुत बार पीड़ित पीटता है। हे देवराज इंद्र, मैं पुत्र की दीनता को देखकर रो रही हूं। वो लाचार है, वो कमजोर है, ऐसा जानते हुए भी ये किसान उसे बहुत बार पीटता है। तम बहुधा पीड़यति, उसको बहुत बार पीटता है। तम माने उसको, बहुधा माने बहुत बार, पीड़ित माने पीटता है। सह कृच्छ्रेण भारम उद्वहति, कृच्छ्रेण मतलब होता है कठिनता से, कठिनता से, ठीक है, कृच्छ्रेण मतलब कठिनता से। सह वह कृच्छ्रेण कठिनता से भारम उद्वहति, भार ढो पाता है। इतरम इव धुरम वोढुम सह न शक्नोमि, इतरम और अन दूस, इतरम अर्थात इतरम इव, इतरम इव, इतर का अर्थ होता है अदर, ठीक है, अदर आप पढ़े हो तो इतर का अर्थ होता है अदर। इतरम इव, इव का अर्थ होता है आ, जैसे के जैसे, ठीक है, तो इतरम इव दूसरों के जैसे, दूसरों की तरह। धुरम, धुर माने होता है जुआ, और जुआ जानते हो, जुआ एक ट्रॉली होती थी, जैसे आप ट्रैक्टर में ट्रॉली होती है, तो ये एक ट्रॉली होती थी, तो इसमें ये यहाँ पर जुआ होता था, तो यहाँ पर एक बैल इधर एक बैल इधर <clears throat> मचता था, तो इसी का, तो इसी को कहते थे जुआ। ये आगे जो होता था जुआ होता था, तो एक बैल इधर मचता था और एक बैल इधर मचता था <clears throat> ये ट्रॉली में, और ट्रॉली खींच कर ले जाते थे। तो इतरम यु धुरम वोढुम न सह न शक्नोति, वो जो मेरा बच्चा है वो दूसरों की भांति धुरम अर्थात जुआ वोढुम ढोने में, वोढुम का अर्थ है ढोने में, सह माने वह न शक्नोत वो ढो नहीं सकता, दूसरों की भांति वो बोझा नहीं ढो सकता। एतत् एतद भवान पश्यति न, यह आपको दिखाई नहीं देता है। एतत् माने यह, भवान माने आपको, पश्यत माने दिखाई, ना माने नहीं देता, ये आपको दिखाई नहीं देता है। इति प्रत्योचत, ऐसा उत्तर दिया। इति प्रत्योचत, ऐसा प्रत्युत्तर में कहा।
भद्रे नूनम, हे भद्रे हे कल्याणकारी, नूनम निश्चय ही सहस्त्र अधिकेशु पुत्रेषु सत्स्वपि तव अस्मिन्नेव एतादृशा वात्सल्यम कथम। सहस्त्राधिकेश अर्थात हजारों से अधिक पुत्रेषु पुत्रों के सत्स्वप माने होने पर भी, सत्सु अप, सत्सु अपि मतलब होने पर भी, तव तुम्हारा, अस्मिन्नेव इसके लिए ही, एतादृशम माने ऐसा, वात्सल्यम ऐसा वात्सल्य, कथम क्यों। भाई हजारों पुत्र आपके हैं, जब आप पूरी दुनिया के धेनुओं की गायों की मालिक हैं तो आपके तो हजारों पुत्र हैं, तो फिर भी हजारों पुत्र होने पर भी मात्र इसी मात्र इसी के लिए आपका इतना वात्सल्य क्यों है? तो इत इंद्रेण पृष्ठा, इस प्रकार इंद्रेण इंद्र ने पृष्ठा पूछा, सुरभि प्रत्योचत, सुरभि अर्थात गाय बोली, सुरभि प्रत्योचत गाय बोली, क्या बोली आगे देख। तो गाय क्या बोलती है? गाय बोलती है यदि पुत्रम सहस्त्रम में सर्वत्र सममेव में दीनस्य तु सुतः सतः शक्र पुत्रस्य अभ्याधिकाः कृपाः। यदि, तो उसने क्या कहा, हे देवराज इंद्र, शक्र यहां पर शब्द आया है और शक्र का अर्थ होता है इंद्र। तो उसने क्या कहा गाय ने कि हे इंद्र, हे शक्र, हे शक्र, जबकि यदि, यदि माने जबकि, पुत्र सहस्त्रम में, में माने हमारे, पुत्र माने पुत्र, सहस्त्रम माने हजार, हमारे हजारों पुत्र सर्वत्र, सर्वत्र माने सब जगह हैं, सममेव माने सब तरह के हैं, में माने मेरे, जबकि मेरे हजारों पुत्र मेरे लिए सभी जगह सममेव माने समान ही हैं, समम एव माने समान ही हैं, जबकि हजारों पुत्र मेरे सब जगह समान ही हैं। दीनस्य तु सतः, लेकिन दीनस्य तु सतः, लेकिन दीन होने पर उसने क्या कहा कि जबकि मेरे हजारों जगह हजारों पुत्र मेरे लिए सब जगह समान ही हैं, फिर भी फिर भी दीनस्य तु सतः, दीनस्य तु सतः कमजोर पुत्र के ऊपर, दीनस्य माने कमजोर के, सतह माने होती है, तू माने तो, पुत्र, पुत्र से पुत्र के ऊपर अभी अधिकाह कृपा, अधिक ही करुणा, अधिक ही दया होती है, अधिक ही कृपा होती है। यानी देवराज इंद्र से कहा कि मेरे हजारों पुत्र हैं और मेरे हजारों पुत्र सभी जगह समान ही हैं, लेकिन जो कमजोर पुत्र, जो पुत्र है उसके ऊपर मेरी कृपा अधिक ही है। तो बात समझ में आई? आगे अगर समझ में आई हो तो भैया आगे भेजते रहिए, है ना, <clears throat> शेयर करते रहिए, बार बार मैं नहीं कहता हूं। बहूनि पत्यानि में संतीति सत्यम, उसने क्या कहा कि बहूनि पत अपत्यान, बहूनि अपत्यानि में संति इति। अब इसमें विच्छेद देखिए तो बहूनि अपत्यान, देखिए ये बहूनि हम अलग करेंगे, बहूनि फिर प्लस अपत्यानि, और फिर संतति अलग है, संतति फिर इति अलग है, ठीक है। तो बहूनि अपत्यानि में सं, संति, अच्छा संतति नहीं है, संति है, ठीक है, संतति नहीं है, संति इति है, संति इति है, ठीक है। तो बहूनि माने बहुत से, अपत्यानि माने संताने, अपत्यानि माने पुत्र हैं। देखिए अपत्य माने पुत्र भी होता है, अपत्यानि माने संताने भी होता है, ठीक है। तो <clears throat> कहने का मतलब ये है कि बहूनि अपत्यानि, बहूनि माने बहुत से, अपत्यानि माने संतान हैं। तो उसने क्या कहा, ये सत्य है कि मेरी बहुत सी संतानें हैं। बहूनि अपत्यानि में संतति संति इति सत्यम, ऐसा ये सत्य है, संति इति सत्यम, संति माने हैं, इति माने इस प्रकार, सत्यम माने सत्य, ये सत्य है कि मेरी बहुत सी संतानें हैं। तथापि फिर भी अहम ते अहम एतस्मिन पुत्रे, तथापि फिर भी अहम माने मैं, एतस्मिन माने इस, पुत्रे माने पुत्र पर, विशिष्य विशेषकर आत्मवेदनाम अनुभवामि, आत्मवेदना अनुभव करती हूँ, अपनी वेदना, आत्मवेदना मतलब अपनी पीड़ा, अनुभवामि अनुभव करती हूँ। यतो ही क्योंकि अयम अन्येभ्यो दुर्बलः, ये अन्य से दुर्बल है, अन्य से दुबला है, अन्य अयम माने यह, अन्येभ्यो माने दूसरों से ही माने क्योंकि, दुर्बल माने दुर्बल है। और सर्वेषु अपत्येषु जननी तुल्य वत्सलाः, सर्वेषु माने सभी, अपत्येषु माने संतानों में, जननी माने माता, तुल्य माने समान, वत्सला माने वात्सल्य होता है, एव माने ही, ठीक है। सभी संतानों में माता का वात्सल्य समान ही होता है। तथापि फिर भी दुर्बले सुते, दुर्बल सुत पर मातुः अभि अधिका कृपा सहजेव, परंतु फिर भी दुर्बल सुते दुर्बल पुत्र पर मातुः माता की अभि अधिका अधिक ही कृपा सहजैव सहजता से ही हो जाती है। इति सुरभि वचनम श्रुत्वा, और सुरभि के वचन सुनकर, गाय के वचन सुनकर, भृशम अत्यधिक विस्मित, विस्मितस्य खंडल खंडलस्यापि हृदयम अद्रवत। सुरभि वचनम श्रुत्वा, सुरभि के ये वचन सुनकर, सुरभि अर्थात ऐसा सुरभि के वचन को सुनकर बहुत हैरान देवराज इंद्र का भी हृदय पिघल गया। यानी कि सुरभि वचन श्रुत्वा, गाय के वचन सुनकर के, भृशम माने अत्यधिक, विस्मित माने विस्मितस्य खंडलस्यापि हृदयम अद्रवत, यानी जो इन देवराज इंद्र थे विस्मित आश्चर्यचकित हुए और खंडलास से उनका पत्थर जैसा हृदय भी हृदयम अद्रवत पिघल गया। सचा ताम एव सांत्वयत, सा माने उन्होंने, चा माने और, तामेव माने उस गाय को ही, सांत्वयत माने सांत्वना दी कि गच्छ वत्से जाओ पुत्री, गच्छ माने जाओ, वत्से माने पुत्री, सर्वम भद्रम जायेत सब कुछ भद्र होगा अर्थात सब ठीक हो जाएगा। उन्होंने कहा, सांत्वना दी कि हे पुत्री जाओ सब ठीक हो जाएगा। भद्र माने कल्याण या ठीक या सही, जायेत माने हो जाएगा, गच्छ जाओ, वत्से पुत्री, सर्वम सब कुछ, भद्रम ठीक, जायत हो जाएगा। अचिरात एव शीघ्र ही, चंडवातेन प्रचंड वायु, मेघा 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 रवैश्च सह, मेघा रवई मेघ की रवई माने होता है ध्वनि के साथ, सह माने साथ, अचिरात माने शीघ्र, एव माने ही। देखिए अचिरात एव, अचिरात, अचिरात धन एव, शीघ्र ही, शीघ्र ही चंडवातेन प्रचंड वायु के साथ, मेघ रवैश्च और मेघों के साथ, प्रवर्षः समजायत वर्षा होने लगी। और शीघ्र ही तेज हवाओं और बादलों की ध्वनि यानी गर्जना के साथ वर्षा होने लगी। लोकानाम पश्यताम एव सर्वत्र जलो जल उपप्लवः जलोपप्लवः संजातः। लोकानाम लोगों के, पश्यताम एव देखते ही देखते, सर्वत्र सब जगह, जलोप जलोपप्लवः संजाता यानी कि जल भराव हो गया। जलोपप्लवः माने जल भराव, संजाता माने हो गया। कृषकः कृषक भी हर्षाति अतिरेकेण हर्ष की अधिकता के कारण, कृषकः कृषक भी हर्षातिरेकेण हर्ष की अधिकता के कारण, कर्षण विमुखः जुताई से विमुख, कर्षण माने होता है जोतना, खेत जोतना, कर्षण मतलब खुदाई जुताई से विमुख होकर, सन सन माने होकर के, विमुख सन विमुख होकर के, वृषभौ नीत्वा दोनों बैलों को नीत्वा लेकर के, ग्रहम अगात घर चला गया। ठीक है, आगे फिर अपत्येषु च सर्वेषु जननी तुल्य वत्सला। आगे क्या हुआ, अपत्येषु संतानों में, चा माने और, सर्वेषु माने सभी, जननी माने माता, माताएं, तुल्य वत्सला समान प्रेम वाली होती हैं। पुत्रे दीने तु सा, पुत्रे दीने तु सा माता कृपा हृदयता भवेत। यानी कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि और सभी सम, बच्चों में समान प्रेम रखने वाली जो माता होती है, वो समान प्रेम रखती जो माता है वो और सभी बच्चों में समान प्रेम रखने वाली होती है, लेकिन जो पुत्र के दीन होने पर वही माता पुत्र के प्रति कृपा से उदार हृदय वाली हो जाती है। यानी अपत्येषु च सर्वेषु जननी तुल्य वत्सला, अपनी संतानों में सर्वेषु माने सभी, अपत्येषु माने संतानों में, चा माने और, जननी माने माता, तुल्यवत्सला समान प्रेम वाली होती है, लेकिन पुत्रे दीने तु, लेकिन पुत्र के दीन हो जाने पर सा माता वही माता, सा माता वही माता कृपार्द्र हृदया, कृपा से आर्द्र हृदय वाली भवेत माने हो जाती है। यानी जो माता समान प्रेम रखने वाली होती है अपने पुत्रों के प्रति, वही माता जब पुत्र कमजोर हो जाता है, दुर्बल हो जाता है, तो उससे अधिक प्रेम करने लगती है, उसके हृदय में अधिक करुणा आ जाती है। तो बच्चों, अगर ये पाठ आपको अच्छा लगा है तो आप तमाम पाठ पढ़ने के लिए फुल प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप सभी पाठ पढ़ लीजिए। ये पंचम पाठ है, पिछले चार पाठ पढ़ाए जा चुके हैं जिनका हिंदी अनुवाद करवा दिया गया है। और जब एक बार पूरे दसों पाठों का हिंदी अनुवाद हो जाएगा तो आपको मैं एक एक करके सभी पाठों के अभ्यास प्रश्न करवा दूंगा। ठीक है, चलिए तो एक बार सबसे पहले ये हो जाए और प्लेलिस्ट में आप देखते रहिए, चेक करते रहिए। अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो आपको नोटिफिकेशन भी पहुंचता रहेगा। और हर शाम साढ़े आठ बजे लाइव क्लासेस संस्कृत कक्षा 10 की सीबीएसई बोर्ड की चलती हैं और सा और 8 बजे हिंदी की लाइव क्लासेस चलती हैं सीबीएसई बोर्ड की कक्षा 10 के लिए। तो आप सभी जुड़ना ना भूलें। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।